Hello friends, welcome back to the my channel. मेरा नाम है चेतन और स्वागत है आप सभी का आपके अपने TechnoChetz चैनल में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट से रिलेटेड। इंडिया में टॉप लेवल के जीरोधा और upstox के दो ब्रोकर हैं, तो इसमें से हम upstox में आज हमारा FREE Demat Account और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करने वाले। स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ मैं आपको समझाने वाला हूँ और प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहे एंड तक। आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो दोस्तों बिना टाइम गए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं जो लिंक पे आए हुए ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिख जाएंगे। अगर आप मुझे Telegram ग्रुप पे ज्वाइन हो तो मेरे Telegram ग्रुप के चैनल में आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से आप रिडायरेक्ट होके सीधा ये पेज पे आ सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी आ चुका हूँ upstox के डैशबोर्ड पे। तो डैशबोर्ड पे आने के बाद यहाँ पे आपको साइन इन करना है। साइन इन करने के लिए आपको आपका ईमेल आईडी यहाँ पे इंटर करना है। मैं मेरा ईमेल आईडी यहाँ पे इंटर करूँगा अभी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने मेरी ईमेल आईडी डाल दिए, तो अभी मैं मेरा नंबर यहाँ पे डालने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ईमेल आईडी और नंबर डालने के बाद ओटीपी सेंड करना है। आपके मोबाइल नंबर पे, रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी मैं यहाँ पे भी पुट करने वाला हूँ, ठीक है। और ओटीपी आने के बाद आपको साइन अप करने का है। सीधा साइन अप करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट होने के बाद देखते हैं अभी क्या है अपने पास से इन्फॉर्मेशन मांगता है। तो अभी अभी हमारे पास से ये पैन कार्ड और डेट ऑफ बर्थ पूछ रहा है, तो हम पैन कार्ड यहाँ पे डालने वाले हैं। तो पैन कार्ड नंबर मैं यहाँ पे मेरा पुट करता हूँ। तो यहाँ पे पैन कार्ड और आधार कार्ड की, अपनी डेट ऑफ बर्थ की डिटेल्स डालने के बाद आपको फिर से नेक्स्ट करना है। तो यहाँ पे आपका पैन कार्ड वैलिडेट है कि नहीं वो चेक करेगा। उसके बाद में आपको बैंक अकाउंट आपका ऑटोमेटिक फेच करेगा वो आपके नाम से। ये पैन कार्ड में जितने भी अकाउंट नंबर आपके रजिस्टर होंगे बैंक अकाउंट, तो फेच करेगा। अगर आपका कोई लिंक होगा तो आप नेक्स्ट पेज पे जा पाओगे, नहीं तो आप यहीं पे रुके रहोगे, यहाँ से आप एग्जिट हो जाओगे, ठीक है। तो देखते हैं अभी इस हमारा ये बैंक अकाउंट इस पैन कार्ड से अटैच है या नहीं है। तो दोस्तों अपन ने जैसे कि पैन कार्ड डिटेल्स और अपनी डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद मेरे को इसने नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट किया। यहाँ पे देख सकते हैं आप मेरा नाम यहाँ पे शो हो रहा है जिट्टा लक्ष्मी नारायण। उसके बाद में यहाँ पे मेरा जेंडर कुछ तो भी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मेरे से पूछ रहा है, तो मैं ये इन्फॉर्मेशन मेरी फुलफिल करता हूँ। और फुलफिल करने के बाद वो हर एक चीज़ अपने को पूछ रहा है, जैसे कि अपना एनुअल इनकम क्या है, तो मैं स्टूडेंट हूँ, मेरा वन लाख रुपीज़ इनकम होगा, below one lakh. What is your trading experience, less than one year, politically expose नहीं हूँ मैं, कोई नो। और वो मैं क्या करता हूँ ये पूछ रहे, तो मैं फ़िलहाल स्टूडेंट हूँ। और मेरे पप्पा का नाम एज पर पैन कार्ड जैसा पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पे डालता हूँ अशोक जिट्टा, ठीक है। उसके बाद में ये बोल रहा है is your country resident other than India, no. और उसके बाद में यहाँ पे टैक्स पेयर के कुछ डिक्लेरेशन दिए हुए हैं, वो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक्सेप्ट करता हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ।
तो दोस्तों कुछ नेट के इशू के वजह से मेरे को रिडायरेक्ट इसने फर्स्ट लॉगिन पेज पे कर दिया, तो फिर वो सब डिटेल्स भरने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट होते हो। अगर आपको कुछ नेट नेट इशू होता है या नेट बंद हो जाता है तो आप कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका डेटा ऑटोमेटिकली उस लेवल तक सेव रहता है, फिर आप नेक्स्ट पेज पे आ जाते हो। जैसे कि मेरा अभी हुआ था, मैं डायरेक्ट रिडायरेक्ट हो गया था। तो अभी मैं यहाँ पे मुझे मेरा अकाउंट नंबर, बैंक डिटेल्स ये पूछ रहा है, तो मुझे यहाँ पे बैंक डिटेल्स डालना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप इसको कोई बहुत गलत बात नहीं समझ लेना कि बैंक अकाउंट नंबर डाल रहा हूँ तो कुछ गलत ना हो जाए। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं, इसको इंडियन गवर्नमेंट रेगुलेट करती है, ठीक है, शेयर मार्केट को। तो आपकी हर एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पूरी सिक्योर है। तो यहाँ पे मैं मेरी बैंक डिटेल्स फिल करने वाला हूँ, उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ। बैंक डिटेल्स फिल करने के बाद मुझे नेक्स्ट करना है यहाँ से, ठीक है। तो मैं मेरी बैंक डिटेल्स यहाँ पे फिल कर रहा हूँ। तो गाइज़ मैंने यहाँ पे मेरी बैंक डिटेल्स जो है वो फिल फिल कर दी है। उसके बाद में मैं यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद ये अपने को लेके जाएगा अपने एक आपको साइन यहाँ पे अपलोड करनी पड़ेंगे, सिग्नेचर आपको अपलोड करनी पड़ेंगे। तो वो सिग्नेचर मैं यहाँ पे अपलोड करूँगा। सिग्नेचर अपलोड मैं लूँगा यहाँ से, अभी मैंने डाउनलोड की हुई है, ये मेरी सिग्नेचर है। ये सिग्नेचर मैंने यहाँ पे अपलोड कर दी। अपलोड करने के बाद आपको ऑप्शन में यहाँ पे एक इनकम प्रूफ का ऑप्शन आता है, लेकिन अभी नहीं आ रहा है, तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है आपको। तो ये DigiLocker से आपको कनेक्ट करेंगे, DigiLocker से मतलब आधार कार्ड से आपकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फेच करेंगे। तो हम यहाँ पे अभी DigiLocker से कनेक्ट होते हैं। तो यहाँ पे आपको आपका आधार नंबर डालना है, ठीक है। तो आधार नंबर मैं यहाँ पे मेरा डालने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने मेरा आधार कार्ड नंबर डालने के बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट करने वाला हूँ। नेक्स्ट करने के बाद में यहाँ पे मेरे को एक आपका जो रजिस्टर है, आपका आधार कार्ड पे आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो आपको ओटीपी नहीं आएगा, ठीक है। तो आप पहले आप आधार कार्ड से नंबर रजिस्टर कर लो, उसके बाद में आपका ये सब कुछ प्रोसेस हो पाएगी। तो अभी मेरे को ओटीपी आ चुका है, तो मैं यहाँ पर ओटीपी डाल रहा हूँ। ओटीपी डालने के बाद मैं इंटर करूँगा और नेक्स्ट पेज पे मैं जाऊँगा। तो देखते हैं अभी कौन सी प्रोसेस क्या आता है, कौन सी स्टेप आती है नेक्स्ट। तो नेक्स्ट स्टेप आने के बाद यहाँ पे अपने को अलाउ करना है। तो गाइज वहाँ पे DigiLocker को कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे अपने को अपनी एक सेल्फी डालना है, सेल्फी अपलोड करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मेरी सेल्फी ले रहा हूँ यहाँ पे। तो सेल्फी लेने के बाद देखते हैं अभी क्या होता है क्या नहीं, तो ठीक है। ये हो गया अपना फ़ोटो खिंचवा के यहाँ पे। उसके बाद में अपना लोकेशन यहाँ पे शेयर करना है, अलाउ कर देना है। अगर लोकेशन शेयर नहीं करोगे तो फिर आपको थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। तो, तो ट्रेडर्स यहाँ पे आपको फिर से ईमेल आईडी आपकी कंफर्म करनी पड़ेगी, जो भी आपने ईमेल आईडी स्टार्टिंग में डाली होंगी। तो आपकी ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। जैसे कि मेरी ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आया, अभी मैं यहाँ पे डालूंगा। तो ट्रेडर्स यहाँ पे अपना ओटीपी डालने के बाद ईमेल वेरिफिकेशन के बाद यहाँ पे पूछ रहा है फ्री में आप साइन इन करो बोलते हैं, मतलब फ्री में अभी ऑफर चल रही है, फ्री में आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं फ्री ट्रेडिंग अकाउंट और डीमैट अकाउंट आप यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। उसके बाद ब्रोकरेज आपका क्रेडिट होगा फाइव हंड्रेड रुपीज़ एक मंथ तक आपको जो भी ब्रोकरेज लगेगा वो ब्रोकरेज इसमें से माइनस करेंगे वो आपको फ्री ब्रोकरेज रहेगा। और फ्री इक्विटी डिलीवरी जो ट्रेड लेते हो मल्टीपल डेज होल्डिंग के लिए वो फ्री रहेंगी। और एफ एन ओ की ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर आपको लगेंगी, ठीक है। तो उसके बाद में ये साइन इन फ्री पे क्लिक करने के बाद ये अपने को पूछ रहा है कि आपके पास आधार कार्ड है क्या, बोलते हैं मोबाइल नंबर लिंक वाला। तो हमारे पास है, अपने पास है, तो अपन एस करते हैं और कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद फिर से अपने को नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे अपना आधार ई साइन वेरिफिकेशन होगा, तो मैं यहाँ पे मेरा आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा मुझे। तो देखते हैं अभी नेक्स्ट स्टेप पे क्या होता है तो क्या नहीं। तो अभी नेक्स्ट स्टेप पे यहाँ पे आ चुका और ई साइन नाव पे मैं क्लिक करने वाला हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक पॉपअप ओपन हुआ और मेरे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी फिर से गया है DigiLocker का, और वो DigiLocker का ओटीपी मैं यहाँ पे अभी डालूंगा, ठीक है। Six nine five nine four, बराबर। तो ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे ये फॉर्म आएगा, वो फॉर्म को आपको एक्सेप्ट करना है और साइन इन पे क्लिक करना है। पूरा हर चीज़ पढ़ लेना है आपका। जो Upstox का आप अगर मैन्युअली Upstox का अकाउंट ओपन करते फॉर्म वगैरह फिल करके तो आपको ये फॉर्म भरना पड़ता, तो ये ऑटोमेटिकली अपना डिजिटली फॉर्म हो गया है। तो अभी मैं यहाँ पे साइन इन कर रहा हूँ, sign in now. Sign in now पे क्लिक करने के बाद आधार कार्ड का एक पॉपअप ओपन होगा यहाँ पे, उसमें आपको एक्सेप्ट करना है और यहाँ पे आपका आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पे डालने का है, ठीक है। तो मैं मेरा आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डाल रहा हूँ। तो यहाँ पे मेरा आधार कार्ड नंबर डालने के बाद मेरे आधार कार्ड पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी मेरे को फिर से यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। तो आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना बहुत ज़रूरी है, वरना आप ये प्रोसेस नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे ओटीपी मेरे को पुट करना है, मैंने ओटीपी मेरा डाल दिया हुआ। तो डाल देने के बाद वेरीफाई ओटीपी करूँगा। कुछ दो तीन स्टेप है अभी बची हुई है, वो दो तीन स्टेप के बाद अपना अकाउंट डीमैट अकाउंट और ओपन हो जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट और डीमैट अकाउंट Upstox के अंदर, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज पे मैं अभी ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हूँगा। मेरा आधार कार्ड वेरिफिकेशन हो चुका है। अभी मेरा एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरा एप्लीकेशन स्टेटस एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है। जब सिक्योरिटी प्रोग्रेस उनके तरफ से जब वेरिफिकेशन करेंगे तो मेरे को एक ईमेल आईडी पे एक मेल आएगा और वो मेल में मेरी यूज़र आईडी और पासवर्ड रहेगा और वो यूज़र आईडी और पासवर्ड मैं आपको दिखाता हूँ, फिर मैं कहाँ से आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ कहाँ पे मेरे को लॉगिन करना पड़ेगा। तो ये डैशबोर्ड पे आपको Upstox प्रो के डैशबोर्ड पे आना पड़ेगा और यहाँ पे आपका ये यूज़र आईडी है और पासवर्ड है वो उनके तरफ से एक मेल आएगा आपका रजिस्टर मेल आईडी पे, वहाँ पे आएगा और वहाँ से आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। आप शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर सकते हो आज से ही एक दो घंटे के बाद ही, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को प्लीज़ यार लाइक करके जाओ, क्योंकि बहुत मेहनत से मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाया है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, stay home stay safe.